Hello friends, welcome to my Study Fit Of Physical Education channel. दोस्तों, जैसा कि आपका Uttarakhand LT grade का एग्ज़ाम 18 अगस्त को है 2024 का, उसके देखते हुए मैं उसमें जो भी सिलेबस दिया हुआ है उसके अकॉर्डिंग पूरा वीडियो बना रही हूँ। जो उसका फर्स्ट पार्ट है शारीरिक शिक्षा का इतिहास, उससे रिलेटेड सारे मैं वीडियोज, MCQ प्रैक्टिस और जो भी मुझे आवश्यक था fit India movement and Khelo India, ये सभी चीज़ें मैंने बना दिया है, आप जाके देख लीजिएगा। ओलंपिक को पूरा मैराथन क्लास मैंने बनाया हुआ है। तो अब मैं ला रही हूँ एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी। आज का टॉपिक है एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी, जिसमें से जो पार्ट बाय पार्ट, जैसे कोशिका का अलग, मसल्स का अलग, हड्डियों का अलग, सर्कुलेटरी सिस्टम का अलग, रेस्पिरेटरी सिस्टम का अलग, नर्वस सिस्टम का अलग, सभी का अलग-अलग वीडियो बना के फिर मैं सभी को एक में मर्ज करके मैराथन क्लास दे दूंगी। आप टेंशन न लीजिएगा, मैं पूरा कराने की पूरी कोशिश करूंगी हर एक पार्ट, तो बस मेरे साथ जुड़े रहिए। तो आज का हम शुरू करते हैं कोशिका के साथ। तो दोस्तों वीडियो को पू-, शुरू से लास्ट तक देखिएगा, एक एक क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। एक छोटा से छोटा क्वेश्चन, सरल से सरल क्वेश्चन, एक पॉइंट भी आपको सिलेक्शन से बाहर कर सकता है, इसलिए किसी भी चीज़ को आपको इग्नोर करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। धैर्य बना करके थोड़ा देखना पड़ता है आपको, और मैं पूरा एक्सप्लेन करते हुए आपको समझाते हुए जाऊंगी जहाँ पे ज़रूरत होगा। तो क्वेश्चन है, कोशिका का अध्ययन कहा जाता है। तो दोस्तों कोशिका का अध्ययन को हम कहते हैं साइटोलॉजी। यहाँ पे जो ऑप्शन है हिस्टोलॉजी जो है ऊतक यानी टिश्यू के अध्ययन को कहा जाता है। यहाँ बायोलॉजी जो है जीवों के अध्ययन को कहा जाता है। सबसे पहले तो आप जान लीजिए एनाटॉमी और फिजियोलॉजी का मतलब क्या होता है। बॉडी स्ट्रक्चर, शरीर के आकार, आकृति, संरचना का जिसमें अध्ययन किया जाता है, उसमें आपका आता है एनाटॉमी, जिसमें हमारा हड्डियाँ, मांसपेशियाँ, कोशिका, रक्त परिसंचरण तंत्र, श्वसन तंत्र, ये सभी शरीर के ढांचा यानी कि सारे ढांचे से संबंधित होता है, स्ट्रक्चर से। जबकि जो आपका फिजियोलॉजी होता है, शरीर क्रिया विज्ञान, उसमें हम शरीर के विभिन्न अंगों के संचालन यानी फंक्शंस का कैसे कार्य करते हैं सभी अंग, उसका हम अध्ययन करते हैं। जैसे कि किस प्रकार मांसपेशियां सिकुड़ती हैं और फैलती हैं, उनमें क्या रासायनिक क्रिया होता है, और हमारे शरीर में भोजन के पाचन में हार्मोन्स की क्रिया क्या होती है, पेट, जिगर तथा पैंक्रियाज के फलस्वरूप बनने वाले रसायन का अध्ययन किया जाता है। ये सभी, अ, फिजियोलॉजी शरीर क्रिया विज्ञान में, फंक्शंस का क्रिया विज्ञान में एंड बॉडी स्ट्रक्चर का एनाटॉमी में, याद रखिएगा।
क्वेश्चन नंबर टू है कि मानव शरीर के किस कोशिकाओं को ट्रैफिक पुलिस के नाम से जाना जाता है? ट्रैफिक पुलिस यानी कि कोशिका का यातायात प्रबंधक किसे कहा जाता है दोस्तों? तो गोल्जी काय को बोला जाता है। किसे कहा जाता है? गोल्जी काय को। यह क्या करता है कि विभिन्न कोशिकीय स्रावों के भंडारण करता है एवं प्रसंस्करण के लिए एक तरह से स्टेशन का कार्य करता है। जैसे कि एक स्टेशन से जहाँ, जैसे कि ट्रेन एक स्टेशन से दूसरे जगह जाती है, बस जाती है, उसी प्रकार जो गोल्जी काय जो है वो नाभिक के निकट होता है और थैली कोशिकाओं में उत्पन्न होने वाले प्रोटीन और अन्य पदार्थों को ये संचालित करता है, यानी प्रोटीन को संचित करता है। प्रोटीन को बनाता तो है आपका राइबोसोम ए, और जो गोल्जी काय होता है वह प्रोटीन को संचित करता है। इसके अंतर्गत एंजाइम यानी सांद्रित रूप में जो पाचन के लिए अपेक्षित होता है और यह परिवहन का कार्य करता है। जहाँ जिस अंग को प्रोटीन की कम जरूरत होती है वहाँ से प्रोटीन को उठा करके जिस अंग को ज़्यादा जरूरत होती है वहाँ दे देता है। अब व्यर्थ पदार्थों को बाहर निकलता है और पूरी बॉडी को बैलेंस में करके रखता है। याद रखिएगा कार्बोहाइड्रेट का संश्लेषण भी करता है और ये भी देखिएगा कि यहाँ पे आरबीसी में नहीं पाया जाता है। आरबीसी में, जीवाणुओं के आरबीसी में जो है गोल्जी का नहीं पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, इनमें से कौन अभिव्यक्ति और परिभाषा से उपयुक्त मिलान है? तो दोस्तों जैव ऊर्जा का तत्कालिक स्रोत क्या होता है? यहाँ पे एक तरफ जैव ऊर्जा, स्वास्थ्य ऊर्जा और पोषण दिया हुआ है। तो सबसे पहले जो आपको आता है उसको मिलाइए। तो जैव ऊर्जा हमारा क्या होता है? एटीपी होता है। वन का वन ही हो जाएगा एटीपी, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, जो हमारे ऊर्जा का त्वरित क्विक एनर्जी सोर्स है। तो वन का एक हो जाएगा, ठीक है। बी और डी दोनों में वन का ए दिया हुआ है, अभी तक आपका नहीं सुलझा हुआ है। अब आप देखेंगे कि जो आपको सबसे सटीक आता होगा उसको देखेंगे। आप देखेंगे पोषण जो होता है, बिना पोषण के हम अच्छे स्वास्थ्य को कैसे बना सकते हैं? नहीं बना सकते ना। तो क्या हो जाएगा, पोषण जो है चौथा का थ्री हो जाएगा। पोषण जो है अच्छे स्वास्थ्य का मूल होता है। तो चौथा का थ्री किसमें दिया हुआ है? बी में। यहाँ पे आपका जो सही आंसर है वो आपको पकड़ा गया है। तो अब स्वास्थ्य क्या होता है? स्वास्थ्य जो होता है जीवन का आधार होता है। तो टू का फोर एंड ऊर्जा क्या होता है? स्वास्थ्य झलक। अगर आप अच्छे से सर कार्य कर रहे हैं तो इसका मतलब आपका स्वास्थ्य अच्छा है, स्वास्थ्य का झलक अच्छा दिखाई दे रहा है, नहीं आप स्वस्थ हैं। तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
क्वेश्चन नंबर फोर है, ऊतक के अध्ययन को कहा जाता है। तो दोस्तों ऊतक के अध्ययन को हिस्टोलॉजी बोला जाता है। यहाँ पे मायोलॉजी मांसपेशियों के अध्ययन को कहा जाता है एंड साइटोलॉजी कोशिकाओं के अध्ययन को। क्वेश्चन नंबर फाइव है, ऊतक कहते हैं। तो दोस्तों ऊतक यानी टिश्यू किसे कहते हैं? समान रचना और समान कार्य करने वाली कोशिकाओं के समूह को हम क्या कहते हैं? ऊतक कहते हैं। दोस्तों ऊतक जो है वह कई प्रकार के होते हैं, चार प्रकार के, जिसमें एपिथेलियल टिश्यू जिसे हम उपकला ऊतक या एडिपोज टिश्यू भी कहते हैं, एंड दूसरा होता है कनेक्टिव टिश्यू जिसे संयोजी ऊतक कहते हैं, तीसरा होता है मस्कुलर टिश्यू जिसे पेशी ऊतक कहते हैं, चौथा होता है तंत्रिका ऊतक जिसे नर्वस टिश्यू कहते हैं। इसके बारे में डिटेल में जानने के लिए आप टिश्यू वाले वीडियो को जरूर देखिए, एनाटॉमी फिजियोलॉजी के Playlist में जाकर के थ्योरी सेशन में। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, कोशिकाओं के समूह को कहते हैं। अभी जस्ट आप देखिए कोशिकाओं के समूह को हम क्या कहते हैं? समान रचना समान कार्य करने वाले कोशिकाओं के समूह को हम कहते हैं ऊतक यानी टिश्यू। क्वेश्चन नंबर सेवन है, जीवन की सबसे छोटी इकाई क्या है? तो दोस्तों हमारे जीवन की सबसे छोटी इकाई होती है कोशिका। कौन होती है? कोशिका। कोशिका जो है हमारे जीवन की सबसे छोटी इकाई होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारा शरीर असंख्य छोटी छोटी जीवित इकाइयों का बना होता है जिसे हम क्या कहते हैं? तो जिसे हम कोशिका कहते हैं। क्या कहते हैं? कोशिका। दोस्तों जिस प्रकार एक एक ईंट से, जैसे एक दीवार की, एक घर का सबसे छोटी इकाई ईंट हो, होता है, यानी एक एक ईंट से दीवार की रचना होती है, एक एक दीवार से कमरा बनता है, अब विभिन्न कमरा को मिलाकर एक घर बनता है। उसी प्रकार कोशिका से ऊतक, ऊतक से अंग बनते हैं, अंगों से अंगतंत्र बनता है, अंगतंत्र से हमारा शरीर बनता है। नेक्स्ट है, कोशिका चारों तरफ से घिरी होती है। तो दोस्तों एक कोशिका होता है हमारा, इसमें बीच में केंद्रक होता है, इसमें बहुत सारे छोटे छोटे अंग होते हैं, इसमें आप भरा रहता है आपका कोशिका द्रव्य जिसे साइटोप्लाज्म कहते हैं। तो ये चारों तरफ से कोशिका झिल्ली से घिरी होती है। किससे? कोशिका झिल्ली से। तो दोस्तों कोशिका झिल्ली को हम प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी कहते हैं, ठीक है। कोशिका झिल्ली को हम plasma membrane and cell membrane कहते हैं।
और कोशिका के अंदर गाढ़ा तरल पदार्थ भरा रहता है जिसे जैव जीव द्रव्य या प्रोटोप्लाज्म कहते हैं। और कोशिका के अंदर जो गाढ़ा तरल पदार्थ कहते भरा रहता है उसे साइटोप्लाज्म कोशिका द्रव्य कहते हैं। और जो केंद्रक के अंदर भरा रहता है उसे हम केंद्रक द्रव्य कहते हैं। और दोनों को मिला करके हम जीव द्रव्य कहते हैं। क्वेश्चन नंबर दस है, कोशिका के अंदर गाढ़ा तरल पदार्थ भरा होता है जिसे हम क्या कहते हैं? तो दोस्तों उसे हम साइटोप्लाज्म यानी कोशिका द्रव्य कहते हैं। अगर पूछेगा ये आपका जैसे कि कोशिका है, ठीक है, ये बीच में आपका केंद्रक है और केंद्रक और कोशिका झिल्ली के बीच जो भरा रहता है उसे हम कहते हैं साइटोप्लाज्म यानी कि कोशिका द्रव्य। अब जो केंद्रक के अंदर भरा होता है इसे हम कहते हैं केंद्रक द्रव्य, ठीक है। और जो दोनों के अंदर भरा होता है, ठीक है, कोशिका और कोशिका झिल्ली के अंदर, कोशिका झिल्ली और केंद्रक के बीच जो भरा होता है उसे साइटोप्लाज्म यानी कोशिका द्रव्य, और केंद्रक के बीच जो भरा होता है उसे केंद्रक द्रव्य, दोनों को मिला करके हम कहते हैं जीव द्रव्य। क्या कहते हैं? जीव द्रव्य यानी कि प्रोटोप्लाज्म, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, कोशिका के किस भाग को प्रोटीन की फैक्ट्री कहा जाता है? तो दोस्तों कोशिका के किस भाग को प्रोटीन की फैक्ट्री कहा जाता है? तो राइबोसोम को। राइबोसोम जो होता है उसे प्रोटीन की फैक्ट्री कहा जाता है। राइबोसोम प्रत्येक कोशिका में हजारों राइबोसोम होते हैं। इसमें जो खुरदुरे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की बाहरी सतह पर बिंदुओं के आकार की तरह होती है। साइटोप्लाज्म के समस्त सतह में ये बिंदुओं के आकार में फैली रहती है। और राइबोसोम जो है एक आणविक मशीन है जो प्रोटीन बनाती है, इसलिए इसे प्रोटीन की फैक्ट्री कहा जाता है। जैसा कि और जानने वाली बात जो है कि पैंक्रियाज यानी अग्नाशय की कोशिकाओं में पाचक रस का स्राव करती है राइबोसोम, यानी कि पैंक्रियाज में राइबोसोम की मात्रा अधिक होती है। और जो इंसुलिन होता है जिसका उत्पादन आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस की कोशिकाओं इंसुलिन पैंक्रियाज से होता है, इसमें भी राइबोसोम की मात्रा अधिक होती है, याद रखिएगा।
जो राइबोसोम्स होता है इसका जो निर्धारण होता है सेडिमेंटेशन कॉफिशिएंट के आधार पर होता है, यानी सत्तर एस और अस्सी एस। सत्तर एस का मतलब होता है छोटा प्रोकैरियोटिक और अस्सी एस का मतलब होता है बड़ा यूकैरियोटिक। कोशिका दो प्रकार के होती है, यूकैरियोटिक और प्रोकैरियोटिक। यूकैरियोटिक मतलब जिसके कोशिका के केंद्र में केंद्रक होता है, जैसे कि हम मानव जो है जो बहुकोशिकीय होते हैं, और प्रोकैरियोटिक जिसके कोशिका के बीच में केंद्रक नहीं होता है, उसे प्रोकैरियोटिक कहते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह है, निम्न में से कौन सा एक प्रकार का सेलुलर श्वसन है जो ऑक्सीजन की उपस्थिति में संपन्न होता है? तो दोस्तों जो कोशिकीय श्वसन होता है दो प्रकार का होता है, एक वायवीय यानी कि एरोबिक और एक अवायवीय यानी कि अनएरोबिक रेस्पिरेशन। तो जो अनएरोबिक होता है वो कोशिका द्रव्य में संपन्न होता है, इसमें टू एटीपी का निर्माण होता है, और जो टू एटीपी का निर्माण होता है और जो वायवीय श्वसन होता है वो आपका माइटोकॉन्ड्रिया में संपन्न होता है, माइटोकॉन्ड्रिया में संपन्न होता है, और जिसमें अड़तीस एटीपी का, छत्तीस एटीपी का निर्माण होता है। तो दोस्तों जो हमारा अवायवीय श्वसन होता है उसे हम ग्लाइकोलिसिस प्रक्रिया भी कहते हैं, जो कोशिका द्रव्य में संपन्न होता है और उसमें ग्लूकोज के एक अणु से टू पायरुविक अम्ल का निर्माण होता है। यानी कि जो आ, जो अनएरोबिक रेस्पिरेशन होता है, अवायवीय श्वसन, उसमें ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में ऊर्जा का अपघटन होता है बिना ऑक्सीजन के। और जो ऑक्सी शोषण होता है एरोबिक, उसमें ऑक्सीजन की उपस्थिति में खाद्य पदार्थों का विघटन होता है। जो अनाक्सी शोषण होता है अनएरोबिक, ये अवायवीय, जिसमें जो है आपका ऑक्सीजन के ग्लूकोज के एक अणु से दो पायरुविक अणु का निर्माण होता है, जिसमें चार एटीपी का निर्माण होता है, जिसमें से दो एटीपी विभिन्न क्रियाओं में खर्च हो जाता है और टू एटीपी शुद्ध बचता है। इसलिए कहा जाता है कि ग्लाइकोलिसिस प्रक्रिया अनएरोबिक रेस्पिरेशन या अनाक्सी श्वसन में कितनी एटीपी निर्माण होता है, तो टू एटीपी, जिसे इसके द्वारा आपको प्राप्त होता है बदले में ग्लूकोज से अभिक्रिया करता है। उसके बाद इसमें आपका पायरुविक अम्ल प्लस टू एटीपी ऊर्जा और लैक्टिक एसिड भी इसमें बनता है अनएरोबिक में, जबकि एरोबिक में लैक्टिक एसिड नहीं बनता, याद रखिएगा। तो जो सेलुलर श्वसन होता है जिसमें ऑक्सीजन की उपस्थिति में अगर हो रहा है तो वायवीय श्वसन होगा, वायवीय जीव श्वसन आपका राइट आंसर होगा। अगर ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में बोलेगा तो अवायवीय। तो वायवीय श्वसन जो होता है वह माइटोकॉन्ड्रिया में संपन्न होता है, जिसे साइट्रिक अम्ल चक्र या साइट बाई कार्बोक्सिलिक चक्र भी कहते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर विशेष एंजाइम की उपस्थिति में ही यह संपन्न होता है, जो भोजन को ऊर्जा में परिवर्तित करके ऑक्सीजन ऑक्सीशोषण के फलस्वरूप होता है। जो ग्लाइकोलिसिस चक्र में जो अनएरोबिक रेस्पिरेशन में अवायवीय श्वसन में टू पायरुविक अम्ल होता है, वो क्रेब्स चक्र में माइटोकॉन्ड्रिया में प्रवेश करता है और वहाँ पे एक पायरुविक अम्ल से 18 एटीपी बनते हैं, इसलिए दो पायरुविक अम्ल से अठारह दूना छत्तीस एटीपी बनते हैं। इस प्रकार ग्लूकोज के एक अणु से अड़तीस एटीपी का निर्माण होता है। दो ग्लाइकोलाइसिस प्रक्रिया यानी अनएरोबिक रेस्पिरेशन से और छत्तीस क्रेब्स चक्र यानी कि वायवीय श्वसन एरोबिक रेस्पिरेशन से कुल अड़तीस एटीपी का निर्माण होता है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि कोशिकीय श्वसन यानी आंतरिक श्वसन में एक ग्लूकोज के पूर्ण ऑक्सीकरण पर कुल दो प्लस छत्तीस यानी अड़तीस एटीपी का ऊर्जा प्राप्त होती है। क्वेश्चन नंबर तेरह है कि कोशिका के किस भाग को पावर हाउस ऑफ सेल कहा जाता है? तो दोस्तों अभी जस्ट मैं बताई कि जो माइटोकॉन्ड्रिया होती है उसमें वायवीय श्वसन के द्वारा छत्तीस एटीपी का निर्माण होता है और यह ऑक्सीजन के द्वारा जो भोज्य पदार्थ होता है उसको ऊर्जा में कन्वर्ट करता है, यानी एटीपी का निर्माण करता है और उस एटीपी को शरीर में जहाँ-जहाँ एटीपी ऊर्जा की आवश्यकता होती है वहाँ-वहाँ भेजता है। और माइटोकॉन्ड्रिया में दोस्तों एक विशेष प्रकार का एंजाइम होता है, ठीक है। माइटोकॉन्ड्रिया में एक विशेष प्रकार का एंजाइम होता है जो कोशिकीय श्वसन के फलस्वरूप, वायवीय श्वसन के फलस्वरूप भोजन को ऊर्जा के रूप में परिवर्तित करता है, इसलिए इसे कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है। और इसका कार्य क्या होता है? माइटोकॉन्ड्रिया का ऊर्जा पैदा करने का मुख्य केंद्र होता है, इसमें एंजाइम निहित होता है और यह एटीपी का निर्माण करता है, जो एटीपी का फुल फॉर्म होता है एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, और इस एटीपी को उस स्थान पर स्थानांतरित करते हैं जहां उसकी आवश्यकता होती है। यहाँ पर कैटाबॉलिज्म का कार्य होता है और डीएनए और राइबोसोम के बीच को जोड़ने का काम करता है। और बैक्टीरिया प्लस नीले हरे शैवाल में नहीं पाए जाते हैं, याद रखिएगा।
क्वेश्चन नंबर चौदह है, माइटोकॉन्ड्रिया संबंधित है। तो दोस्तों अभी जस्ट बताइए, ये वायवीय श्वसन ऑक्सीजन की उपस्थिति में भोज्य पदार्थों का विघटन करता है और ऊर्जा उत्पादन करता है। तो यहाँ पे ऊर्जा उत्पादन से संबंधित है। यह पावर हाउस ऑफ सेल यानी कि कोशिका का ऊर्जा गृह कहा जाता है, जैसा कि आप जानते हैं। तो एक क्वेश्चन को कई प्रकार से घुमाकर बताया है इन्होंने। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कोशिका में ऊर्जा उत्पादन का सक्रिय स्थल क्या है? तो अभी जस्ट आपने देखा माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है। एक ही क्वेश्चन को कई प्रकार से पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन है माइटोकॉन्ड्रिया कोशिका श्वसन, ठीक है, और किसमें मुख्य भूमिका निभाता है? तो माइटोकॉन्ड्रिया कोशिकी श्वसन यानी कि जिसमें वायवीय श्वसन होता है, ऑक्सीजन के उपस्थिति में भोज्य पदार्थों का विघटन करके एटीपी का निर्माण करता है, और किसमें भूमिका निभाता है? ऊर्जा उत्पादन में, ठीक है। तो यहाँ पे ऊर्जा उत्पादन आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, कोशिका का पावर हाउस किसे कहा जाता है? तो अभी जस्ट आपने देखा कि ऊर्जा का उत्पादन कौन करता है वायवीय श्वसन के फलस्वरूप ऑक्सीजन के लेकर के, तो माइटोकॉन्ड्रिया करता है। तो माइटोकॉन्ड्रिया आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर अठारह है, कोशिका में ऊर्जा उत्पादन का सक्रिय स्थान कौन है? तो माइटोकॉन्ड्रिया है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, कोशिका के किस भाग को पावर प्लांट कहा जाता है, यानी ऊर्जा उत्पादन करने का मशीन कहा जाता है, तो वो है माइटोकॉन्ड्रिया। क्वेश्चन नंबर बीस है कि कोशिका का ऊर्जा घर किसे कहते हैं? तो माइटोकॉन्ड्रिया को। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, माइटोकॉन्ड्रिया को यह भी कहते हैं, क्या कहते हैं दोस्तों? कोशिका का ऊर्जा गृह, पावर हाउस ऑफ सेल कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर बाईस है, कोशिका का नियंत्रण केंद्र है। तो दोस्तों कोशिका के समस्त कार्यों का नियंत्रण करता है न्यूक्लियस यानी कि केंद्रक, ठीक है। ये आपका कोशिका है, इसके अंदर एक केंद्रक है, एक कोशिका के समस्त कार्यों का क्या करता है? नियंत्रण करता है। कोशिका को हम, केंद्रक को हम, न्यूक्लियस को कोशिका का नियंत्रण केंद्र कहते हैं, जो कोशिकाओं के कार्य को नियंत्रित करती है तथा कोशिका की दोबारा उत्पत्ति के कार्य को भी संपादित करती है। जैसे कि दोस्तों कोशिका केंद्रक के अंदर केंद्रक न्यूक्लियोप्लाज्म यानी केंद्रक द्रव्य होता है, जिसके अंदर द्रव्य केंद्रक द्रव्य के अंतर्गत अनेक बारीक धागों का जाल जैसी संरचना होती है, जिसे क्रोमेटिन जालिका कहते हैं, जो डीएनए प्लस हिस्टोन प्रोटीन से बना होता है। यही क्रोमेटिन जालिका जो होती है, कोशिका के नई विभाजन यानी कोशिका विभाजन के दौरान क्रोमेटिन जो है लंबे सूत्रों में कुंडलित हो जाती है। यही लंबे सूत्रों को गुणसूत्र यानी क्रोमोसोम्स कहते हैं। तो यहाँ पे जो केंद्रक द्रव्य होता है इसमें गुणसूत्र यानी क्रोमोसोम्स और न्यूक्लियोली होती है। तो गुणसूत्र जो होता है क्रोमोसोम्स लंबे धागे की तरह होता है, जो डीएनए प्लस हिस्टोन प्रोटीन से बना होता है, जो मनुष्यों में तेईस जोड़े यानी छियालीस गुणसूत्र होते हैं। इसमें से पुरुषों में बाईस जोड़े जो है वो समसूत्री विभाजन होता है मिटोसिस, और तेईसवां जोड़ी लिंग गुणसूत्र होता है। और डीएनए जो होता है, डीएनए से जीन का निर्माण होता है, और जो जीन होता है अनुवांशिकता का वाहक होता है। अनुवांशिकता में ये व्यक्ति के अनुवांशिक गुणों को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक ले जाते हैं, कौन? जीन। एंड क्वेश्चन नंबर तेईस है, कोशिका का नियंत्रण केंद्र बिंदु कौन है? तो अभी जस्ट मैं बताई हूँ, कोशिका का नियंत्रण केंद्र बिंदु जो होता है वो होता है आपका न्यूक्लियस यानी कि केंद्रक। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, क्लोरोफिल किस रंग का होता है? तो दोस्तों क्लोरोफिल जो होता है पर्णहरित, वह पौधों की पत्तियों पे होता है, जो सूर्य के प्रकाश को ग्रहण करके कार्बोहाइड्रेट और जल को द्वारा अपना भोजन स्वयं बनाता है, जिसे प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया कहते हैं। तो ये क्लोरोफिल के कारण ही पौधों के जो रंग होता है वो हरा होता है। तो यह क्लोरोफिल जो है किस रंग का होता है? हरे रंग का होता है। और यह प्रकाश संश्लेषण का मुख्य वर्णक होता है, इसे फोटोसिंथेटिक पिगमेंट भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, निम्न में से किसे आत्महत्या की थैली भी कहते हैं? तो दोस्तों आत्महत्या की थैली कहा जाता है लाइसोसोम को। किसको कहा जाता है आत्महत्या की थैली? लाइसोसोम को। लाइसोसोम जो है कोशिका के अंदर सफाई करने का कार्य करता है, जिसमें बहुत सारे जल अपघटक एंजाइम होते हैं। इसकी खोज क्रिस्टियन ड्यूवे ने किया था। लाइसोसोम झिल्लियों से ढकी हुई छोटी थैलियां होती हैं, जिसमें बहुत सारे जल अपघटक एंजाइम या पाचक एंजाइम होते हैं, जो प्रोटीन तथा वसा यानी लिपिड्स को तोड़ता यानी पचाता है और प्रोटीन, वसा तथा केंद्रक अम्ल को अलग-अलग तोड़ देता है। यह जब कोई सूक्ष्मजीव कोशिका में प्रवेश करता है तो इन्हीं पाचक एंजाइम के कारण नष्ट हो जाता है। इसलिए आ, दोस्तों लाइसोसोम को कोशिका का पाचन बैग यानी डाइजेस्टिव बैग भी कहा जाता है, याद रखिएगा। और आत्महत्या की थैली क्यों कहा जाता है? जो हमारा लाइसोसोम होता है वह कोशिका के अंदर सफाई करने का भी काम करता है, यानी बैक्टीरिया को मारता है लाइसोसोम और मृत कोशिका को नष्ट करता है। और कोशिकांग जो, जो कोशिका का अंग खराब हो चुका है, अगर पूरी कोशिका अनुपयोगी हो गई है तो लाइसोसोम फट जाता है, खुद फट करके पाचक एंजाइम्स यानी जब घ-, जल अपघटक एंजाइम्स को मुक्त कर देता है, जिसे पूरी कोशिका ही नष्ट हो जाती है। इसलिए लाइसोसोम को आत्महत्या की थैली यानी सुसाइड बैग भी बोला जाता है। और लाइसोसोम को एटम बम, कोशिका का एटम बम भी बोला जाता है। तो यहाँ पे आपको देखना है कि लाइसोसोम को पा, पाच कोशिका का पाचन बैग यानी डाइजेस्टिव बैग भी बोला जाता है और लाइसोसोम को आत्महत्या की थैली यानी सुसाइडल बैग भी कहा जाता है और लाइसोसोम को एटम, कोशिका का एटम बम भी बोला जाता है। याद रखिएगा दोस्तों, आरबीसी में लाइसोसोम नहीं पाया जाता है, इसलिए यह स्प्लीन यानी प्लीहा में जाकर मरता है, इसलिए स्प्लीन यानी प्लीहा को आरबीसी का कब्रिस्तान बोला जाता है। क्वेश्चन नंबर 26 है, कोशिका के किस अंग को सेलुलर गार्बेज डिस्पोजल कहा जाता है? तो दोस्तों अभी जस्ट कहे सेलुलर गार्बेज डिस्पोजल यानी कि आत्महत्या की थैली किसे कहा जाता है, यानी सफाई करने का काम, डिस्पोजल, डिस्पोजल में आप क्या करते हैं, तो इसको क्या कहा जाता है? लाइसोसोम को बोला जाता है, सेलुलर गार्बेज डिस्पोजल। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 27 है, एटीपी इसमें भंडारित रहता है। दोस्तों जैसा कि वायु, जैसे कि हम जो सांस लेते हैं तो ऑक्सीजन अंदर जाता है और यहाँ से जो पल्मोनरी धमनी होती है अशुद्ध रक्त को लेकर जाता है हमारे फेफड़ों में, और फेफड़ों से जो ऑक्सीजन होता है उसको ले लेता है, वहाँ से शुद्ध होकर के पल्मोनरी शिराओं के रास्ते बाएं अलिंद में जाता है, बाएं अलिंद से बाएं निलय में जाता है, बाएं निलय से शुद्ध रक्त एरोटिक वाल्व के रास्ते महाधमनी के द्वारा समस्त शरीर में भेज दिया जाता है और वहाँ पे हीमोग्लोबिन जो है ऑक्सीजन को ले जा करके कोशिका में छोड़ता है और वहाँ से जो है कोशिका द्रव में जाता है जहाँ पे अनएरोबिक रेस्पिरेशन होता है और वहाँ पे टू पायरुविक अम्ल बनता है। फिर वो जाता है आपके माइटोकॉन्ड्रिया में। माइटोकॉन्ड्रिया में ऑक्सीजन जो है, जो हम खाना खाए होते हैं उसको, जैसे कि हम कार्बोहाइड्रेट खाए हैं तो ग्लूकोज में कन्वर्ट हो जाता है हमारे बॉडी में और कोशिका में रहता है, तो उस कोशि ग्लूकोज को वह पुनः ऊर्जा में कन्वर्ट करता है हमारा ऑक्सीजन। वह कौन करता है? माइटोकॉन्ड्रिया करता है। किसकी उपस्थिति में? ऑक्सीजन की उपस्थिति में। तो एटीपी का निर्माण होता है।
और उस एटीपी को जो है जहाँ ऊर्जा की आवश्यकता होती है वहाँ वहाँ माइटोकॉन्ड्रिया भेज देता है। लेकिन जब हम कोई एक्टिविटी नहीं कर देते हैं, वो एक्स्ट्रा होता है, तो वो एटीपी हमारे मांसपेशियों में सबसे ज़्यादा जमा होता है। किसमें जमा होता है? मांसपेशियों में ज़्यादा भंडारित रहता है। और जब हम कोई कार्य करते हैं तो वही एटीपी हमें जो है तुरंत ऊर्जा के रूप में प्रयोग होता है। तो यह आपका राइट आंसर हो जाएगा मांसपेशी। बट आयोग ने इस उत्तर को मूल्यांकन से बाहर कर दिया था। इसमें यकृत और मांसपेशी, जिसमें से यकृत में भी कुछ जमा होता है, बट मांसपेशी में यहाँ पे राइट आंसर होगा, मांसपेशी आपका राइट आंसर होगा। जैसे कि आप जानते हैं कि एटीपी जो है एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट एक उच्च ऊर्जा अणु यानी हाई एनर्जी मॉलिक्यूल है जो समानतर शरीर की सभी कोशिकाओं में भंडारित होता है। याद रखिएगा एटीपी। हालांकि इसका अत्यधिक मात्रा, याद रखिएगा जो एटीपी होता है हमारे शरीर की सभी कोशिकाओं में भंडारित होता है, जमा होता है, लेकिन अत्यधिक मात्रा में हमारे मांसपेशी कोशिकाओं में होता है, जिसका उपयोग शरीर द्वारा विभिन्न क्रियाकलापों में प्रयुक्त ऊर्जा के रूप में होता है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है कि इनमें से किस आधार पर, इनमें से किस आधार पर प्रत्येक व्यक्ति को पहचाना और उनमें अंतर किया जा सकता है। दोस्तों जानते हैं कोई किसी भी चीज़ को अब छुपा नहीं सकता, डीएनए जांच द्वारा हर एक चीज़ पता चल जाएगा। तो इसमें से किस आधार पर प्रत्येक व्यक्ति को पहचाना और उनमें अंतर किया जा सकता है, तो डीएनए की जांच द्वारा। डीएनए के रूपचित्र की खोज जेम्स वाटसन एवं फ्रांसिस क्रिक के द्वारा उन्नीस सौ तिरपन में की गई थी। इस खोज के लिए इन्हें वर्ष उन्नीस सौ बासठ में नोबेल पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, वंशानुक्रम व्यक्ति की जन्मजात विशेषताओं का संपूर्ण योग है, यह परिभाषा किसने दी है? दोस्तों इस परिभाषा को दिया था बी एन झा ने। क्वेश्चन नंबर तीस है, डीएनए का पूरा नाम क्या है? तो दोस्तों डीएनए का पूरा नाम है डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड। दोस्तों डीएनए से जीन का निर्माण होता है और जीन जो है अनुवांशिक लक्षणों का वाहक होता है, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में लक्षणों को भेजता है। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, वृद्धि को प्रभावित करने वाला कारक है। तो दोस्तों वृद्धि अनुवांशिक भी होता है, पर्यावरण आपको उचित पर्यावरण मिला तो आपका वृद्धि प्रभावित होगा, खराब पर्यावरण में कम होगा, ज़्यादा अच्छे पर्यावरण में अच्छा होगा। और जलवायु भी, आपका गर्म जलवायु है कि ठंडी जलवायु है, तो अनुवांशिकता, पर्यावरण और जलवायु ये तीनों जो है वृद्धि को प्रभावित करते हैं। तो इनमें से सभी आपका राइट आंसर होगा।
क्वेश्चन नंबर बत्तीस है कि जो अनुवांशिक विशेषताएं रक्त वर्ग, त्वचा के रंग, बाल, मानसिक दक्षता आदि का निर्धारण करती हैं, वे कोशिकाओं के अंदर मौजूद कतिपय सूक्ष्म कणों द्वारा नियंत्रित होती हैं, जिन्हें माना जाता है। दोस्तों ये सभी चीज़ें अभी जस्ट मैं बताई थी कि डीएनए से जीन का निर्माण होता है। जीन जो है अनुवांशिक लक्षणों को एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में भेजती है, तो अनुवांशिकता का वाहक होता है जीन। यहाँ पे आपका जीन आपका राइट आंसर हो जाएगा। जो लक्षण माता पिता से संतान में पहुंचते हैं उन्हें अनुवांशिक लक्षण कहते हैं। अनुवांशिक विशेषताएं जो रक्त वर्ग, ये सभी चीज़ें होती हैं ये जीन के द्वारा होता है। और जी जो अनुवांशिकता की खोज किया था ग्रेगर जॉन मेंडल ने, इसलिए ग्रेगर जॉन मेंडल को अनुवांशिकता का पिता कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, मानव में क्रोमोसोम्स की संख्या कितनी होती है? आप सबको पता है दोस्तों तेईस जोड़े होते हैं, यानी छियालीस गुणसूत्र होते हैं, जिसमें बाईस जोड़े जो होती है ऑटोसोम्स होती हैं, यानी समसूत्री विभाजन, और तेईसवां जोड़ी जो होता है वो लिंग गुणसूत्र होता है, अर्धसूत्री विभाजन। जो समसूत्री विभाजन होता है ऑटोसोम्स वो होता है कोशिका अपने जैसा ही कोशिका उत्पन्न करती है जो हर पल हो रहा है। पर जो तेईसवां जोड़ी होता है लिंग गुणसूत्र होता है, जो महिलाओं में एक्स एक्स और पुरुषों में एक्स वाई गुणसूत्र होते हैं। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है कि व्यक्तिगत भेद इनके कारण होते हैं। व्यक्तिगत भेद यानी इंडिविजुअल डिफरेंसेस। दोस्तों जो व्यक्तिगत भेद हो गया और शारीरिक फिटनेस हो गया, फिजिकल फिटनेस, इसके मुख्य कारण होते हैं वंशानुक्रम एंड वातावरण का प्रभाव। हेरिडिटी एंड इन्वायरमेंट का जो इफेक्ट होता है वो physical fitness and individual difference का विशेष कारक होता है तथा इसे प्रभावित करने में वंशानुक्रम और वातावरण दोनों का योगदान होता है। लेफ्टन के अनुसार पैतृक गुण या जेनेटिक मेकअप की नींव पर व्यक्तित्व टिका है, इसी पर उसके व्यवहार का निर्माण होता है। वातावरण की सभी स्थितियां व्यक्तित्व को प्रभावित करती हैं। दोस्तों एक उचित पोषण एंड सभी चीज़ें प्रभावित करती हैं, पर सबसे ज़्यादा प्रभावित करता है व्यक्तिगत भेद और फिजिकल फिटनेस को वंशानुक्रम और वातावरण। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, शारीरिक दक्षता को प्रभावित करने वाले मुख्य कारक हैं। तो दोस्तों शारीरिक दक्षता यानी फिजिकल फिटनेस को प्रभावित करने वाला मुख्य कारक कौन है? तो दोस्तों यहाँ पे शारीरिक क्रियाएं और दक्षता, शारीरिक मानसिक स्वास्थ्य, आत्मविश्वास, सकारात्मक सोच, ये सभी करते हैं, बट सबसे ज़्यादा आपको प्रभावित करता है वंशानुक्रम और वातावरण, याद रखिएगा।
वंशानुक्रम जो होता है दोस्तों, इसे हेरिडिटी कहते हैं, वह क्षमता देता है और उस क्षमता को विकसित कौन करता है, अवसर कौन प्रदान करता है, इन्वायरमेंट यानी वातावरण। जैसे कि मैंने आपको स्पोर्ट्स साइकोलॉजी में पढ़ाया हुआ है वृद्धि और विकास, जिसमें हेरिडिटी एंड वातावरण, जिसे हम प्रकृति और पोषण कहते हैं, जिसे हम इंग्लिश में नेचर और नर्चर बोलेंगे। जो प्रकृति होती है अनुवांशिकता को बोला जाता है, नेचर जिसे कहते हैं, और नर्चर जो होता है वातावरण को जो पोषण देता है जिसे नर्चर बोला जाता है। जो प्रकृति होती है, नेचर होता है, अनुवांशिकता हो, अनुवांशिकता होता है, इसको हम बदल नहीं सकते, ये फिक्स होता है कि हमारे आई कलर क्या होंगे, हमारे शरीर का कलर क्या है, और मानव ढांचे को एक सशक्त आधार एवं कार्य प्रदान करता है प्रकृति यानी नेचर, जिसे अनुवांशिकी कहेंगे। जो पोषण होता है पर्यावरण, जिसे नर्चर बोलते हैं, वह बदल नहीं सक, बदल सकते हैं उसको, वो डायनेमिक होता है, परिवर्तनशील होता है, व्यक्ति के व्यवहार को और अधिक परिष्कृत किया जा सकता है। यानी मानव को सर्वश्रेष्ठ प्राणी माना गया है, वह केवल इसलिए कि इसने पर्यावरण में किंचित अथवा आमूल परिवर्तन तथा मजबूती प्रदान करना सीख लिया है। इस प्रकार हम जान सकते हैं दोस्तों, जो हमारा हेरिडिटी होता है, अनुवांशिकता होता है, जिसे हम प्रकृति यानी नेचर कहते हैं, ये हमको शक्ति प्रदान करता है। बट जो इन्वायरमेंट होता है, जिसे हम वातावरण कहते हैं, पोषण कहते हैं, नर्चर कहते हैं, वह क्षमता को विकसित करने का अवसर देता है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है कि रंग वर्णांधता, कलर ब्लाइंडनेस में व्यक्ति किन रंगों में भेद नहीं कर पाता है। तो दोस्तों जो रंग वर्णांधता होता है, कलर, कलर ब्लाइंडनेस, इसको कलर विजन भी कहते हैं, कलर विजन डिफिशियंसी भी बोला जाता है। तो ये जो होता है विटामिन ए की कमी से होता है। और जैसे कि हमारे आँखों में जो है वो दो Cell होते हैं, एक रोड Cell, एक कोन Cell. जो रोड Cell होता है वो आँख अंधेरे में एक्टिव रहता है, जो अंधेरे और उजाले में फर्क बताता है और अंधेरे में वस्तुओं को देखने का काम करता है रोड Cell, जिसमें रोडोप्सिन लेयर होती है, अगर वो खराब हो जाती है तो रात को दिखाई नहीं देता है, जिसे रतौंधी यानी नाइट ब्लाइंडनेस होता है। और जो कोन Cell होता है वो प्रकाश में एक्टिव रहता है और वस्तुओं के रंगों को पहचानने में मदद करता है। अगर जो है रोड जो कोन Cell प्रभावित हो जाता है, खराब हो जाता है, तो हम रंगों में फ़र्क नहीं कर पाते हैं, विशेषकर लाल और हरा रंगों में, ठीक है। और इसी से कलर ब्लाइंडनेस यानी कि वर्णांधता हो जाता है। तो ये भी विटामिन ए की कमी से ही होता है।
और यह दोस्तों अक्सर अनुवांशिक भी होता है। इसके अन्य कारणों में कुछ नेत्र रोग और दवाएं भी शामिल होता है। वर्णांधता आमतौर पर लाल हरे रंग के प्रकाश में अंतर न कर पाने की स्थिति को कहते हैं। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, कलर ब्लाइंडनेस से ग्रसित व्यक्ति को किन दो रंगों में भेद करने में असुविधा होती है? अभी जस्ट आपने देखा, ठीक है, लाल और हरा रंग में। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, बच्चों का लिंग निर्धारण होता है। तो दोस्तों बच्चों का जो लिंग निर्धारण होता है पिता के गुणसूत्र के द्वारा होता है। जैसे कि जो तेईसवां लिंग गुणसूत्र होता है पुरुषों में एक्स वाई होता है और महिलाओं में एक्स एक्स होता है। जब पुरुष का एक्स गुणसूत्र महिला के गुणसूत्र से मिलता है तो एक लड़की के जन्म होने का ज़्यादा चांसेस होता है। जब पिता का वाई गुणसूत्र माता के गुणसूत्र से मिलता है तो लड़के के जन्म होने का ज़्यादा चांसेस होता है। तो ये आपका जो लिंग निर्धारण होता है वो जो है पिता के गुणसूत्रों से होता है। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है कि हीमोफीलिया में होता है। दोस्तों हीमोफीलिया जो है एक ऐसा रोग होता है जिसमें आप कट गए या किसी कारण से आप कटपट हो गया तो वहाँ पे रक्त जो बहना शुरू करता है तो थक्का ही नहीं जमता है और लगातार बहता रहता है और रोगी की मृत्यु हो जाती है। तो इसमें रक्त का थक्का ही नहीं जमता है और यह एक अनुवांशिक रोग है। इसके लक्षणों में कई बड़ी या गहरी खरोंचें, जोड़ों का दर्द, सूजन, अनपेक्षित रक्त स्राव, मूत्र या मल में रक्त का शामिल होना होता है। जैसे कि दोस्तों जो हमारा हीमोफीलिया होता है वो इसमें जो हिपेरिन होता है, जैसे कि आपने हिपेरिन जो होता है यकृत में यानी लीवर में इसका उत्पादन होता है। जो हिपेरिन क्या करता है, हमारे शरीर के अंदर रक्त को तरल अवस्था में रखता है, शरीर के अंदर जमने नहीं देता है, क्योंकि शरीर के अंदर अगर रक्त वाहिनियों में जम जाएगा तो हम जीवित नहीं रह पाएंगे। तो शरीर के अंदर रक्त वाहिनियों में रक्त को तरल अवस्था में बनाए रखता है हिपेरिन। लेकिन और बाहर आने पर कौन जमने में सहायक होता है, जो प्रोथ्रोम्बिन होता है, फाइब्रोनोजन होता है एंड जो थ्रोम्बोसाइट प्लेटलेट्स होता है। ये सभी चीज़ें कटने के बाद जब वातावरण के संपर्क में आता है तो जो हिपेरिन होता है वो अपना काम करना बंद कर देता है और जो रक्त को जमाने वाले हैं वो सभी कार्य करना शुरू कर देते हैं, जैसे प्रोथ्रोम्बिन एंड फाइब्रोनोजन, प्लेटलेट्स, तो रक्त जम जाता है। लेकिन हीमोफीलिया जो अनुवांशिक एक बीमारी है, अगर किसी को है तो उसमें क्या होता है कि जो हिपेरिन है इतना एक्टिव हो जाता है कि कटने के बाद भी एक्टिव रहता है, जिससे कि कटने के बाद भी नहीं जमने देता है रक्त को और ब्लड रुकता ही नहीं है और व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है। यह इंग्लैंड की महारानी से शुरू हुआ। ठीक है दोस्तों, तो हिपेरिन क्या करता है, हमारे शरीर के अंदर रक्त को जमने नहीं देता है, तरल अवस्था में रखता है। और रक्त को जमने में कौन कार्य करता है, फाइब्रिनोजन, प्रोथ्रोम्बिन और ठीक है, और प्लेटलेट्स और हमारा विटामिन के और तत्वों में हमारा कैल्शियम। और दोस्तों फाइब्रिनोजन, प्रोथ्रोम्बिन, हिपेरिन तीनों का निर्माण होता है हमारे यकृत यानी लीवर में, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर चालीस है कि अनुवांशिकी का पिता किसे कहा जाता है? तो दोस्तों अभी मैं जस्ट बताई थी, अनुवांशिकी का पिता ग्रेगर जॉन मेंडल को बोला जाता है। यह एक ऑस्ट्रेलियाई पादरी थे जिन्होंने वंशानुक्रम के सिद्धांत का विकास किया था। इनका यह सिद्धांत मटर के पौधों पर किए गए प्रयोग पर आधारित था। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, निम्न में से क्या अनुवांशिक अच्छा निधि के रूप में जाना जाता है? तो दोस्तों जो तेजी तीव्रता है, शरीर का आकार है, आकृति है, रंग है, आंखों का कलर है, ये सभी अनुवांशिक अच्छा निधि के अंतर्गत आते हैं। तो जो तेजी तीव्रता है वह अनुवांशिक होता है, ठीक है, और इसमें ज़्यादा प्रशिक्षण की भी आवश्यकता नहीं होती, अनुवांशिक अच्छा निधि के रूप में जाना जाता है। तो जो है अनुवांशिकी जीव विज्ञान की शाखा है जो उत्पत्ति मूलक विज्ञान से जुड़ी हुई है। जैसे जो कुछ विशेषताएं होती हैं जो बच्चों को अपने माता पिता से के जीन से मिलती है, जो विशेषताएं अगली पीढ़ी से हस्तांतरित हो सकती है, उनमें हमारा ऊंचाई होता है, शरीर की रचना हो सकता है, गति, फुर्ती, बुद्धि, स्वभाव, दैहिक क्रियाशीलता आदि शामिल है। ये याद रखिएगा, शरीर की ऊंचाई, शरीर संरचना, गति, फुर्ती, बुद्धि, स्वभाव, ये सभी अनुवांशिकता के स्रोत हैं। क्वेश्चन नंबर बयालीस है कि लोगों की शारीरिक भिन्नता कैसे होती है? तो दोस्तों यहाँ पे अलग-अलग ऑप्शन दिया है। इंडिविजुअल डिफरेंसेस तो आपका व्यक्तिगत भिन्नता में सभी भेद आ जाएंगे, केवल शारीरिक भिन्नता नहीं आएगा। लेकिन जब शारीरिक भिन्नता की बात करेगा तो उसमें प्रबल रूप से आपका राइट आंसर होगा अनुवांशिकता, क्योंकि आप देख के बता देते हैं कि उसका भाई है या उसका लड़का है या उसका लड़की है, तो ये किसके कारण, अनुवांशिकता के कारण बता देते हैं कि हाँ ये उसी का लड़का होगा या उसी का भाई बहन है। तो दोस्तों जीवित प्राणियों में जीन बहुत ही शक्तिशाली है। डीएनए से जो है डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड से जीन का निर्माण होता है और जो जीवित प्राणी होते हैं उसमें जीन जो है बहुत ही शक्तिशाली होता है, क्योंकि ये एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक वृद्धि की तर्ज को नियंत्रित करते हैं। जो विशेषताएं अगली पीढ़ी को हस्तांतरित हो सकती हैं उनमें हमारा ऊंचाई होता है। ऊंचाई जैसे कि जो अगर छोटे माँ बाप हैं तो छोटे बच्चे बौने पैदा होते हैं, और उसकी रचना, गति, रंग, स्वभाव, दैहिक क्रियाशीलता आदि शामिल होता है। इस प्रकार लोगों की शारीरिक भिन्नता अनुवांशिकता होती है, याद रखिएगा।
क्वेश्चन नंबर तिरालीस है कि इनमें से कौन अभिप्रेरणा के सिद्धांत का जीव वैज्ञानिक अधिगम होता है? अभिप्रेरणा। दोस्तों, अभिप्रेरणा जो होता है वो सहज जीव वैज्ञानिक अधिगम की बात कर रहा है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा उद्गार का सिद्धांत। उद्गार को हम सहज प्रवृत्ति यानी इंस्टिंक्ट भी कहते हैं। जो उद्गार यानी सहज प्रवृत्ति किसी व्यवहार विशेष की तरफ जीवों के स्वाभाविक झुकाव को कहते हैं, जो सहज प्रवृत्ति जन्मजात होती है। सहज प्रवृत्ति में कोई प्रशिक्षण शामिल नहीं होता। अभिप्रेरणा यानी मोटिवेशन दो प्रकार का होता है, एक प्राथमिक यानी जो जन्मजात होता है, एक अर्जित जो बारे में हम जन्म अर्जित करते हैं। तो जैसे कि भोजन को देखकर मुंह में लार आ जाना, ये सभी जो है जन्मजात है, सहज प्रवृत्ति है। ठीक है, किसी सांप को देखकर पीछे पैर हटा लेना, ये सहज प्रवृत्ति है। ये अंतर्निहित होती है, किसी प्रशिक्षण के बिना ही प्रयोग के लिए तैयार रहती है। ये प्रवृत्तियाँ जैविक रूप से प्रेरित होती हैं, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, इनमें से कौन कारक ऐसा है जिसमें किसी किसी भी तरह परिवर्तन संभव नहीं होता है? दोस्तों अभी कुछ देर पहले मैं बताई थी जो अनुवांशिकता कारण होता है, वंशानुक्रम विशेषता होता है जिसमें किसी तरह का हम परिवर्तन नहीं कर सकते। अगर आप का कलर डार्क है तो हम उस कलर को कभी चेंज नहीं कर सकते हैं मरते दम तक। हाँ, उसको हम फिट बना सकते हैं बॉडी को, बट कलर को चेंज नहीं कर सकते। ठीक है। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, इनमें से क्या वंशानुक्रम का विषय है? तो दोस्तों वंशानुक्रम का विषय क्या है? आचरण है, ढंग और शिष्टाचार है, आदत दिनचर्या है। ये हम बाद में जन्म लेने के बाद सीखते हैं। जो हमारा व्यक्तित्व के लक्षण होते हैं, उसका रंग रूप कैसा है, आकार कैसा है, ये जो है वंशानुक्रम से आता है। तो व्यक्तित्व के जो लक्षण होते हैं वह वंशानुक्रम से आता है। जीवों के लक्षण जो एक पीढ़ी जनरेशन से दूसरे जनरेशन में जाते हैं वंशानुक्रम या अनुवांशिकता का लक्षण कहलाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे पर्सनालिटी ट्रेट वंशानुक्रम का विषय है। तो दोस्तों ये था आज के सेशन में कोशिका से रिलेटेड जितने भी अनुवांशिकी से रिलेटेड जितने क्वेश्चन थे आज मैंने आपको कंप्लीट कराया। एंड नेक्स्ट वीडियो में आपके स्केलेटल सिस्टम, कंकाल तंत्र से सभी क्वेश्चंस होंगे। इस प्रकार आठ दस वीडियो आपके हो जाएंगे एनाटॉमी फिजियोलॉजी के। फिर दसों वीडियो को मैं मर्ज कर दूंगी एक मैराथन क्लास में। तो इसी तरह मैं आपको जल्द से जल्द पूरा करवाने की कोशिश करूँगी। और physical education के किसी भी कंपटीशन एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो मेरे चैनल के साथ जुड़े रहिए। सभी चीज़ें आपको यहाँ पे फ्री में अवेलेबल हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।